आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस क्वेश्चन में दिया गया है the capacitor of capacitance C can be charged with the help of resistor R by a voltage source V by closing the switch S1 while keeping the switch S2 open. The capacitor can be connected in series with the inductor L by closing the switch S2 and opening S1. Then हमें बताना है कि if the total charge store in the LC circuit is Q naught, then for t greater than or equal to 0, हमारे पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तो हमें बताना है charge on the capacitor Q का टाइम के साथ फंक्शन क्या होगा। ठीक है, तो इन चारों में से रिलेशन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा ये हमें बताना है। सो देखिए यहाँ पे हम लोग केस फर्स्ट ले लेते हैं। इसमें हमसे बोला गया है कि हमने क्या करा है, स्विच S1 को क्लोज कर दिया है, तो हमारा जो सर्किट बनेगा वो इस तरीके से बनेगा। इसमें एक कैपेसिटर लगा होगा, एक रजिस्टर और एक वोल्टेज सोर्स लगा होगा। ये रजिस्टर हो गया, ये हमारा कैपेसिटर हो गया। तो इसमें देखो क्या होगा, जब इसके स्टीडी स्टेट पहुंच जाएगा तो हमारा जो कैपेसिटर है वो open स्विच बन जाएगा। तो ये open स्विच की तरह एक्ट करेगा जब टी जो हो जाएगा स्टीडी स्टेट में पहुंच जाएगा, यानी टी टेंडिंग टू इन्फिनिटी हो जाएगा। तो इस केस में यहाँ पर चार्ज जो स्टोर हुआ है वो क्यू नॉट स्टोर हुआ है, ऐसा हमको गिवन है। अब केस टू अगर बनाएंगे, केस टू में उसने कहा है कि उसने S2 को क्लोज कर दिया और S1 को open कर दिया, तो हमारे पास क्या बचेगा, एक कैपेसिटर बचेगा। वो किसके साथ सीरीज में कनेक्ट होगा, वो इंडक्टर के साथ सीरीज में कनेक्ट होगा। तो ये क्या है, इंडक्टर है। अब देखिए हमारा ये एक सर्किट है, इसमें हम लोग क्या लगा देते हैं, मान लेते हैं I current flow कर रही है, तो इसमें हम लोग लगा देते हैं KVL। KVL क्या बोलता है, summation of all voltage equal to zero, यानी कि voltage drop across capacitor plus voltage drop across inductor, वो क्या होगा, उसका सम जीरो हो जाएगा। अब देखो कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, क्यू बाई सी होता है, plus voltage drop across inductor क्या होता है, ये होता है minus L D I upon D T होता है, और ये इक्वल हो गया जीरो के। अब देखो करंट के हम लोग क्या लिख सकते हैं, D Q upon D की, D Q upon D T. तो अब यहाँ से करंट को डिफ्रेंशिएट कर देंगे with respect to time, so D I upon D T को इसको लिख सकते हैं हम लोग, इसको फिर डबल डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो ये हो जाएगा D square Q upon D T square. अब इसकी वैल्यू हम लोग इसमें पुट कर देंगे इस वाली इक्वेशन में। सो यहाँ पे हो जाएगा Q upon C is equal to L D I upon D T की जगह हम लोग ये लिख सकते हैं D square Q upon D T square. अब यहाँ से देखो जो हम लोग क्यू को लिख सकते हैं, क्यू बराबर L C D square Q upon D T square. अगर आप ऑप्शंस को देखें तो ऑप्शन में हमारा ऑप्शन सी जो होता है Q is equal to L C D square Q upon D T square, ये हो जाता है करेक्ट। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।